Hello everyone, welcome to my channel Stenotubers. तो आज हम बात करेंगे हमारे MOCKS के ऊपर। देखिए, कई बारी होता क्या है कि हम MOCKS देते तो रहते हैं, बट हमारे जो नंबर्स रहते हैं, जो मार्क्स आते हैं, वो एक लिमिटेड रेंज में ही फंस कर रह जाते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, कई बच्चे ऐसे होते हैं जो अच्छी तैयारी के साथ भी अपने मार्क्स 130 टू 140 के रेंज में या 120 के रेंज में ही स्कोर कर पाते हैं। बट उनको समझ ये नहीं आता कि आखिर उनके जो मार्क्स है वो इम्प्रूव क्यों नहीं हो रहे हैं, क्यों नहीं वो एक लिमिटेड रेंज के बाहर जा सकते हैं। होता क्या है कि आप MOCKS देते तो हैं, एक मॉक देंगे, दो मॉक देंगे, तीन देंगे, चार देंगे, यहाँ तक कि दस मॉक भी दे देंगे, बट आपकी सबसे बड़ी गलती होती है कि आप उस मॉक को सीरियसली नहीं लेते। क्यों? क्योंकि आपको लगता है कि मैंने तो मॉक दे दिया, अब मुझे टोटल रिज़ल्ट अपना पता चल गया, मार्क्स पता चल गए और अब मुझे इसमें क्या करना है। तो देखिए, जब तक आप अपने मॉक को उसका उसको उसकी हिस्सेदारी नहीं देंगे ना, उसको टाइम नहीं देंगे, तब तक वो आपके किसी भी काम का नहीं है। देखिए, होता क्या है, जब आप मॉक देते हैं तो आप उस पैटर्न से, उसके क्वेश्चन के टाइप से फैमिलियर होते हैं, ठीक है। आप क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हैं, आपके क्वेश्चन सही होते हैं, गलत होते हैं, कुछ अनअटेम्प्टेड रह जाते हैं, कई सारे मार्क्स तो निगेटिव मार्किंग में चले जाते हैं। तो इस जगह पर आपको समझने की ज़रूरत है कि आपके मार्क्स जा कहाँ रहे हैं। जो आपके प्लस मार्क्स हैं, मतलब आप जो मार्क्स स्कोर कर रहे हैं वो तो आप कर ही रहे हैं। मान लेते हैं कि किसी बच्चे के 135 मार्क्स आते हैं, जैसे मेरे शुरू में 135 मार्क्स आते थे, तो मैंने ये गौर किया कि मेरे मार्क्स जो जा रहे हैं वो जा कहाँ रहे हैं, तो कई सारे मार्क्स तो निगेटिव मार्किंग में चले जाते हैं। बाकी के बचे कुछ ऐसे क्वेश्चन थे जिनको मैं जानती ही नहीं थी या मैं उनसे अवेयर नहीं थी, तो मेरे साथ तो ये प्रॉब्लम थी। आपको एग्ज़ामिन ये करना है कि आपके साथ क्या प्रॉब्लम है या किस तरह के क्वेश्चन में आप जो है स्कोर नहीं कर पा रहे हैं, किस तरह के टॉपिक में आप स्कोर नहीं कर सकते और कैसे उस टॉपिक को आपको बेहतर बनाना है। तो इन्हीं सारे क्वेश्चंस को मैंने एक वीडियो में कंसाइज करते हुए ये वीडियो बनाया है जिसमें आपके सारे डाउट्स क्लियर होंगे। तो चलते हैं, देखते हैं how to increase marks in mocks, कैसे आप अपने मार्क्स इंक्रीज़ कर सकते हैं MOCKS में ताकि आप अपने ओरिजिनल एग्ज़ाम में बेटर परफॉर्म कर पाएँ। तो देखिए, सबसे पहले आपको करना ये है कि जब आप अपने मॉक का रिज़ल्ट देखते हैं, अपनी टेस्ट सीरीज़ देते हैं, उसका रिज़ल्ट देखते हैं, तो आपको अपनी क्वेश्चंस की कैटेगरी डिवाइड करनी है, ठीक है। क्वेश्चन से मेरा मतलब जो उसमें सारे ऑप्शन रहते हैं, अनअटेम्प्टेड, इनकरेक्ट, करेक्ट और uh, किस में आपने ज़्यादा टाइम लिया है, किस में कम टाइम लिया है। तो इस तरह से आपको अपने क्वेश्चंस की कैटेगरी डिवाइड करनी है, उसके बाद अपने MOCKS ही आप इम्प्रूव कर सकते हैं।
देखते हैं पहली कैटेगरी कौन सी है। पहली कैटेगरी है करेक्ट क्वेश्चंस की, ठीक है। कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपने जितने भी करेक्ट किए हैं क्वेश्चंस, एटलीस्ट उन पे आप प्राउड होइए कि आपने इतना भी सही किया है। हमेशा कम की तरफ मत भागिए, जो आप अच्छा कर रहे हैं उस पर भी अपने आप को आप अपनी पीठ थपथपाइए कि आपने अच्छा किया है। अटेम्प्टेड एक्यूरेटली, जो भी क्वेश्चन आपने एक्यूरेसी के साथ अटेम्प्ट किया है या उसका आंसर आपने एक्यूरेसी के साथ मार्क किया है ना, आप बिल्कुल श्योर थे कि आप वो क्वेश्चन अच्छे से कर रहे हैं, तो उसके लिए अपने आप को थोड़ा सा प्राउड फील कराइए, अच्छा फील कराइए कि हाँ गलत हो रहे हैं बट सही भी तो हो रहे हैं क्वेश्चंस। ऐसा तो नहीं है कि आप हंड्रेड में आप निगेटिव मार्किंग की तरफ जा रहे हैं, minus one minus two number पा रहे हैं, नहीं, एटलीस्ट आप one twenty, one thirty, one thirty five, one forty ऐसे तो मार्क्स पा रहे हैं ना। तो सबसे पहली बात तो करेक्ट क्वेश्चंस की तरफ भी अपना ध्यान रखिए कि मैंने इतने क्वेश्चन सही किए हैं। ओके, ये हमारी हो गई पहली कैटेगरी। दूसरी कैटेगरी आती है इनकरेक्ट क्वेश्चंस की। तो हम बात कर लेते हैं। देखिए, इनकरेक्ट क्वेश्चंस वो क्वेश्चंस होंगे जो आपने हो सकता है अपनी नॉलेज में सही मार्क किया हो बट वो लास्ट में रिजल्ट में गलत हो जाते हैं। कभी-कभी जल्दीबाजी में गलत हो जाते हैं, कभी-कभी जो टॉपिक की प्रॉपर नॉलेज ना होने की वजह से मिस हो जाते हैं। ठीक है, तो कुछ क्वेश्चन हैं, इनको देख लेते हैं। पहला है वाई। तो वाई मतलब जो क्वेश्चन आपके इनकरेक्ट हो रहे हैं, गलत हो रहे हैं, तो वो गलत क्यों हो रहे हैं? समथिंग, कुछ तो मिसिंग है ना, समथिंग इज़ मिसिंग, कुछ प्रॉब्लम है उसमें कि आप इट्स पॉसिबल कि वो आ, हो सकता है आपके लिए वो बिल्कुल नया आया हो क्वेश्चन, हो सकता है उस तरह के क्वेश्चन से आप बिल्कुल फैमिलियर ना हो, या हो सकता है वो एसएससी के सिलेबस के बेस पर ना हो इसलिए आप नहीं कर पाए, या ये भी हो सकता है कि वो आपकी, आपने वो टॉपिक पढ़ा हो बट आपकी वो प्रैक्टिस नहीं हुई अच्छी तरह से, इसलिए आपसे गलत हो गया। तो सबसे पहले आपको ये फाइंड आउट करने की ज़रूरत है कि वो गलत हुआ तो हुआ कैसे। ओके, तो आपने लेट्स अज्यूम कि आपने कोई क्वेश्चन गलत किया है इंग्लिश में। ओके, इंग्लिश में कोई एरर आई है और आपने वो गलत करी, तो आपको फाइंड आउट ये करना है कि वो एरर क्या ऐसा था कि वो एरर जिस भी टॉपिक में आती है, प्रोनाउन, नाउन या आर्टिकल की एरर या ऐसी कोई सिंगुलर या प्लूरल की एरर जो आपने नहीं पढ़ी, क्या ऐसा है? अगर आपने नहीं पढ़ा तो उसको आपको फिर से पढ़ने की ज़रूरत है। ठीक है, इसीलिए मैंने यहाँ पे लिखा है कि विच विच टॉपिक, यानी कि वो जो क्वेश्चन आपका गलत हुआ है वो किस टॉपिक से बिलोंग करता है भाई। क्या आपने वो, आपने सब कुछ पढ़ा है पर फिर भी क्वेश्चन गलत हो रहा है, डैट मीन्स कि कहीं आपसे कुछ ना कुछ मिस हुआ है। देखिए, अगर आपने कोई टॉपिक बहुत ही अच्छे से हंड्रेड परसेंट कवर किया है फिर भी उसकी गारंटी नहीं होती कि आप उसके क्वेश्चन सही करेंगे, क्योंकि वो बेस्ड होता है आपकी प्रैक्टिस पे और कॉमन सेंस पे। ओके, वेयर, वेयर भी आपको ये पता करना है कि अगर आपने वो टॉपिक मिस भी कर दिया है तो वो टॉपिक आखिर है किस जगह से या किस बुक से है, किस, आ, किस एरिया को बिलोंग करता है कि आपसे वो मिस हो गया। फिर उसके बाद है लैक ऑफ प्रैक्टिस। अगर आपको उस टॉपिक का आइडिया है भी, यानी कि आप जानते हैं कि वो एरर किसमें से आई थी, बट आपकी प्रैक्टिस नहीं थी, और जब तक प्रैक्टिस नहीं होगी तब तक आप उसको सही नहीं कर सकते हैं। तो आपको ये भी फाइंड आउट करना है कि आपकी प्रैक्टिस कहाँ पे लैक हो रही है। ओके, एंड इन सब के बाद आपको करना है कि आप इन सारे चीज़ों के को, को इन सारे क्वेश्चंस के आंसर ढूंढ के आपको वो जो आपका क्वेश्चन इनकरेक्ट हुआ था आपको क्या करना है, उसको सही करना है। नेक्स्ट टाइम अगर उस टॉपिक से कोई क्वेश्चन आपके मॉक में आता है, that means कि आपको वो सही करना है, गलत नहीं करना है। ओके, आपको इतनी अच्छी तरीके से एनालाइज करना है उसको। तो ये हो गई हमारी दूसरी कैटेगरी इनकरेक्ट क्वेश्चंस की। नेक्स्ट हम बात करते हैं अनअटेम्प्टेड क्वेश्चंस। अब देखिए, देखिए दो तीन तरह की कैटेगरी हो गई हमारे पास, करेक्ट क्वेश्चंस की, इनकरेक्ट क्वेश्चंस की, और अब बारी आती है अनअटेम्प्टेड क्वेश्चंस की, जो क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट ही नहीं किए। हो सकता है न्यू टॉपिक हो, अ, ऐसा कोई परफेक्ट पैटर्न नहीं होता कि कोई न्यू टॉपिक आ नहीं सकता, बिल्कुल आ सकता है। हो सकता है आप उससे अवेयर ना हो, हो सकता है इस वजह से आपने अनअटेम्प्ट किया हो। अफ्रेड ऑफ that, या ऐसा कोई क्वेश्चन आया हो जो आप जानते हो लेकिन आप उसको करने से डर रहे हो कि ऐसा ना हो ये मेरा गलत हो जाए और निगेटिव मार्किंग में नंबर हमारे कट जाएं, तो ये भी बात हो सकती है। या फिर टाइम नहीं बचा, हो सकता है कि आपको किसी क्वेश्चन, क्वेश्चन में टाइम ज़्यादा लग गया हो, इस वजह से बाकी के क्वेश्चन आपसे रह गए हों। ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। तो आपको करना क्या है, अनअटेम्प्टेड क्वेश्चंस में जितने भी क्वेश्चंस आपने अन-, नहीं अटेम्प्ट कर पाए आप, उसका सबसे पहले तो उसका, अ, उसकी जड़ तक जानना है, यानी कि उसका रीज़न आपको फाइंड आउट करना है कि आपने क्यों नहीं अटेम्प्ट किया भाई। या तो वो न्यू टॉपिक था, या तो आप उसे डर रहे थे करने में, या तो आपके पास टाइम नहीं बचा था। ठीक है, चौथी चीज़ नहीं हो सकती। तो आपको यही फाइंड आउट करना है कि आखिर आप, आप में ये तीनों में से कौन सी बात है जो आपको, अ, उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने में आप, आपने नहीं कोई इंटरेस्ट दिखाया। तो जब ये आपको पता चल जाए उसके बाद अपनी जो ये सोल्यूशन निकालिए कि अगर न्यू टॉपिक है तो उसको पढ़िए प्लीज़। अगर आप उससे डर रहे हैं तो एटलीस्ट उस क्वेश्चन की इतनी बार प्रैक्टिस कर लीजिए या उस टॉपिक की कि अगली बार आप उसको करने से ना डरें। ओके, या फिर टाइम नहीं बचा, अगर आपके पास टाइम नहीं बच रहा है, आप एक क्वेश्चन पे या एक सेक्शन पे ज़्यादा टाइम दे रहे हैं और नेक्स्ट पे कम टाइम दे रहे हैं, तो आपको अपना टाइम मैनेज करने की ज़रूरत है। अ, मैंने टाइम मैनेजमेंट पर वीडियो ब-, बनाया है कि कैसे आप अपने मॉक में या टेस्ट में, अ, ओरिजिनल एग्ज़ाम में भी अपने टाइम को डिवाइड कर सकते हैं, अच्छे तरीके से टाइम मैनेज कर सकते हैं। आप उसको देख सकते हैं अगर आपको ये थर्ड नंबर की प्रॉब्लम है। ओके, तो आपको इतनी चीज़ें करते हुए इस तरह से अपने सोल्यूशन निकालने हैं कि जो अनअटेम्प्टेड क्वेश्चन है उसको नेक्स्ट टाइम आप अटेम्प्ट कर सकें। ओके, नेक्स्ट कैटेगरी है ओवर अटेम्प्टिंग क्वेश्चंस। अगर आपके MOCKS में नंबर कम आ रहे हैं, आप अच्छा स्कोर करने की सोच रहे हैं बट आप नहीं कर पा रहे हैं, तो ऐसा कुछ हो सकता है कि आप या तो 200 में से 200 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हैं एंड उसमें से अप्रॉक्स आपके 80 या 100 क्वेश्चन ऑलमोस्ट गलत हो जा रहे हैं। वैसे रेंज ज़्यादा हो गई बट इट हो सकता है कि आपके 50 क्वेश्चन भी या 60 क्वेश्चन भी गलत हो रहे हैं। तो क्या फ़ायदा 200 में से आपको 50 क्वेश्चन आपके रॉन्ग हो रहे हैं, क्या मतलब है इसका भाई? इसका मतलब है कि आप थोड़ा बहुत अपनी तुक्केबाजी से और थोड़ा ओवर कॉन्फिडेंस में आके नहीं नहीं मैं पूरा कोश पूरा पेपर अटेम्प्ट करके आऊँगा और मैं देखना ये स्कोर करूँगा वो स्कोर करूँगा, नो नॉट एट ऑल। ऐसा करने से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होने वाली। ओके, तो ओवर अटेम्प्टिंग से आपको बचना है। जो देखिए जो इंटेलिजेंट बच्चे होते हैं, जो टॉपर्स होते हैं, वो थोड़ा सा अपनी स्ट्रैटेजी बना के इसीलिए चलते हैं। वो ऐसे नहीं जाके तुरंत पेपर में जाके और सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करके एंड टिक टिक लगा के सब चले आते हैं और उनके अच्छे नंबर आते हैं, ऐसा नहीं है। अगर आपको लगता है कि वो क्वेश्चन पक्का गलत होगा और आप फिर भी अटेम्प्ट कर रहे हैं तो मत करिए। ओके, ओवर अटेम्प्टिंग से बचिए। तो ये हो गई हमारी नेक्स्ट कैटेगरी। अब नेक्स्ट कैटेगरी में हमारा आता है guess work. Guess work means तुक्केबाजी। आप तुक्के से भी कई क्वेश्चन सही करते हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है, बट ये है कि एटलीस्ट आपको उस क्वेश्चन का थोड़ा आ, मोटा आइडिया तो हो, एक, एक थोड़ा सा आपको उस, उसके कॉन्सेप्ट के बारे में पता तो है, पता लगे कि आप कोई क्वेश्चन आया आप उसके बारे में ज़ीरो नॉलेज रखते हैं, फिर भी आपने गेस वर्क दे दिया, मतलब हाउ, कैसे दे सकते हैं आप, ठीक है। तो गेस वर्क से होता क्या है मैं आपको बताती हूँ। मोर नेगेटिव मार्किंग हो सकता है, किसी का किसी का गेस वर्क ज़्यादा थोड़ा सा काम कर जाता है, किसी का नहीं करता है। तो आपको ये डिसाइड करना है कि आपका करता है कि नहीं करता है गेस वर्क काम, उस अकॉर्डिंग आप अपनी प्लीज़ तुक्केबाजी करिएगा। तो अगर आपका नहीं करता है तो आपकी नेगेटिव मार्किंग में सिंपल सी बात है मार्क्स ज़्यादा कटेंगे, एक्यूरेसी नहीं आएगी क्योंकि आप गेस वर्क रॉन्ग कर रहे हैं। लॉजिकलेस यानी क्या कि आप गेस लगा भी रहे हैं क्वेश्चन में, गेस से काम भी कर रहे हैं, बट आपका कोई लॉजिक नहीं लगता उसमें। हम देखिए जब हम गेस भी लगाते हैं, तुक्का भी लगाते हैं, एक एक अपनी सी एस से क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो हम उसमें कुछ ना कुछ लॉजिक ज़रूर लगाते हैं। अगर लॉजिक नहीं काम कर रहा है तो उसमें गेस वर्क लगाने का मतलब क्या है? आप ऑप्शंस को एलिमिनेट करते हुए भी उसको सही ऑप्शन टिक कर सकते हैं, फिफ्टी फिफ्टी करते हुए भी सही कर सकते हैं, बट लॉजिकलेस क्वेश्चन सॉल्व करना कोई अच्छी बात नहीं है। हो सकता है इस वजह से भी आपके MOCKS में नंबर कम आ रहे हैं। ये हो गई एक कैटेगरी। नेक्स्ट चलते हैं निगेटिव मार्किंग। इसका झोल तो बहुत काम का है, ठीक है। ये ऐसा आ, आ, नाम है निगेटिव मार्किंग कि अच्छे अच्छों की हालत ख़राब हो जाती है। तो आपको एक अपनी टू हंड्रेड क्वेश्चंस में से आपको एक स्ट्रैटेजी बनानी है कि अगर आप सोच रहे हैं कि मैं वन एटी अटैम्प्ट करूँगा, या कोई बच्चा ये भी सोच सकता है कि मैं two hundred out of two hundred attempt करूँगा, नो प्रॉब्लम, बट डिपेंड करता है कि आपकी नेगेटिव मार्किंग कितनी हो। ऐसा ना हो कि आप जितने सही करके आएँ उससे ज़्यादा आपके गलत हो जाएँ क्वेश्चन। तो ये भी अपने दिमाग में रखिए कि आप अपनी निगेटिव मार्किंग भी चेक करिए कि आखिर मेरे कितने क्वेश्चन रॉन्ग हो रहे हैं, या उन क्वेश्चंस की वजह से मेरे कितने नंबर, कितने मार्क्स ऐसे हैं जो निगेटिव मार्किंग में कट जा रहे हैं। एंड ट्रस्ट मी, वो आपके जेन्युइन नंबर्स हैं, उनको आपको अपने पास रखना है ताकि वो स्कोर में ऐड हो, ना कि वो डिक्रीज़ हो। ओके, तो ये भी एक बड़ा सा टॉपिक है नेगेटिव मार्किंग का कि आपको इसकी थोड़ी सी स्ट्रैटेजी समझनी होगी, और ये आप अपने खुद के मॉक से ही समझ सकते हैं, ये आपको दूसरा नहीं समझा सकता। तो आपको ये देखना है कि आपके मार्क्स कितने कट रहे हैं, कितने मार्क्स आप गलत कर रहे हैं, कितने नेगेटिव मार्किंग में जा रहे हैं, ये सब चीज़ें भी आपको देखनी है। ओके, तो ये था आज का मेरा वीडियो जो कि बेस था कि how to increase marks in mock test. और ऐसा नहीं है कि सबके mock test में 170, 180 ही आते हैं, आते हैं 140, इंसान थोड़े थोड़े से ही बढ़ता है, 110 आते हैं, किसी के 90 आ जाते हैं, 120 होता है, फिर 130 होता है, 145 पहुंचता है, 150 पहुंचता है, 160 पहुंचता है, धीरे धीरे ही वो बढ़ता है। कोई भी इंसान है वो धीरे धीरे ही इंक्रीज़ करता है अपने मार्क्स, कोई एकदम से इंक्रीज़ नहीं कर सकता। तो डिपेंड करता है कि आप कितना खुद को सेल्फ असेस कर रहे हैं, सेल्फ एनालिसिस कर रहे हैं, कितना खुद के मॉक का। एटलीस्ट मॉक को एक दो घंटे दीजिए कि आपको वो एग्जामिन करने का मौका दे कि आपने मॉक में किया क्या है। जब आप उस मॉक को एग्जामिन ही नहीं करेंगे, असेस ही नहीं करेंगे, तो क्या मतलब है मॉक देने का, ठीक है। तो आप प्लीज़ अपने MOCKS को थोड़ा सीरियसली लीजिए और उस पर काम करिए। I hope कि आपको इतनी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी और आशा करती हूँ कि आप अपने MOCKS में और अच्छा कर पाएंगे। तो प्लीज़ ट्राई करिएगा और बताइएगा कि आ, क्या टॉपिक आपका वीक है और किस तरीके से आप अपने MOCKS को इम्प्रूव कर रहे हैं। Thanks for watching Stenotubers. Subscribe to.